यहाँ पर है मिहिर भोज और महेंद्र पाल के शासनकाल में प्रतिहारों ने पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार के अधिकांश क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया। पुनः उन्नीस सौ अट्ठासी में, पुनः नौ सौ अट्ठासी ईस्वी में महिपाल प्रथम शासक हुआ, जिसे पाल वंश का द्वितीय संस्थापक कहा जाता है। आगे बढ़ते हुए देखते हैं कि बस यहाँ फिर काला है, काला है कहाँ पर? गहरवाल वंश के शासक गोविंद चंद्र के मुंगेर ताम्रपत्र के तुरुस, तुरुष्क दंड नामक कर की चर्चा मिलती है। यह कर यहाँ के, यहाँ के किसानों से प्राप्त किया जाता था। अब फिर काला कहाँ पर है? यहाँ पर काला है, तो फिर यहाँ करेंगे क्या? ये विक्रमशिला। धर्मपाल ने विक्रमशिला महाविहार की स्थापना की तथा नालंदा महाविहार को 200 ग्राम दान स्वरूप दिए। देवपाल, आगे देखते हैं इसमें, तो उदंतपुरी और जगदल के विश्वविद्यालय भी पाल शासन काल में संगठित, संगठित हुए। देवपाल ने जवा के, जावा के शासक बलपुत्र देव के अनुरोध पर नालंदा में एक बिहार की देखरेख के लिए पाँच गांव अनुदान में दिए थे। Welcome to PNB mind power channel, a channel to kiss new life. Friends, आप जो ये देख रहे हैं प्रोग्राम, वो सिर्फ इस बात के लिए है, इस उद्देश्य के लिए है कि अगर आपके पास दो घंटे का समय हो अथवा एक घंटे का समय हो तो किस प्रकार आपको अध्ययन करना चाहिए। और यह प्रोग्राम प्रेरित है इस बात से, इस घटना से कि कल जो होमवर्क दिया गया था, यानी पाँच अगस्त को जो होमवर्क दिया गया था SURPRISE Test नंबर टू के लिए, उसमें कोई भी प्रतियोगी सफल नहीं रहे हैं। तो इस असफलता से घबराने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि असफलता हमें अच्छी सीख दे के जाती है। तो एक सीख तो आपको मिली, और सीख यह कि बहुत सारे पुस्तकों को पढ़ने से अच्छा है कि एक पुस्तक को अच्छे ढंग से पढ़ा जाए। अब समस्या जो है उसका समाधान इस वीडियो में आपको मिलेगा। सबसे पहली बात, जो कल का जो होमवर्क था वो होमवर्क जो है इस पुस्तक से था और इसमें दिया गया था, ये पेज नंबर सेवन पर आता है। दूसरे दूसरे किताबों में हो सकता है जो नया पब्लिकेशन, नया पब्लिश हो के आया है विवास पनोरमा, उसमें हो सकता है पेज नंबर कुछ अलग हो, बट मेरा पास पुराना वाला है। तो सेवन से ट्वेंटी फाइव तक का करना था, लगभग ट्वेंटी फाइव ठीक है, ये जगदीशपुर में समानांतर सरकार, अगर कोई इससे कम भी किया होगा फिर भी कल जो क्वेश्चन पूछा गया था 20 क्वेश्चन, उसमें 18 क्वेश्चन बन जाने चाहिए थे। अब है कि अब आपके मन में ये हो रहा होगा, सर ऐसे कैसे आप कह सकते हैं कि 18 या 17 बन जाने चाहिए थे? मैं कह सकता हूँ, कैसे कह सकता हूँ, यही मैं सिखाने जा रहा हूँ। और मैं ये कहने जा रहा हूँ कि आपको दो घंटे अथवा एक घंटे में कैसे पढ़ना चाहिए था। अगर आप इस टेक्निक को सीख जाएंगे तो आज जो होने वाला टेस्ट है उसमें आज ही सफल हो जाएंगे। जी हाँ, मतलब 20 में 18 आज ही आप प्राप्त कर लेंगे। तो आप अब सीखने जा रहे हैं कि पढ़ना कैसे चाहिए। ध्यान रखिए, आयोग की परीक्षाएं ऊपर से देखने में हार्ड लगती है, लेकिन MIND POWER के सिस्टम से देखा जाए तो बहुत ही आसान लगती है। लेकिन ये सिस्टम उन्हीं को समझ में आता है जो अस्थायी तौर पर इस चैनल से जुड़े रहते हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही बात है। और जो जुड़े हैं उनको समझ में आ गया होगा, कल तो बिल्कुल समझ में आ गया होगा। कुछ नाम मैं ले लूँ, कुंदन कुमार, कुंदन मिश्र सॉरी, कल्याणी कुमारी, सुरभि कुमारी, लवली कुमारी, इनको समझ में आ गया होगा, सुनीता कुमारी समझ में आ गया होगा। और ये लोग विश्वास भी मुझ पर करते हैं, इसके लिए धन्यवाद। और इन लोगों का, इन लोगों का मतलब रिजल्ट होने होने को है, क्योंकि ये मुझे फॉलो रियली कर रहे हैं, एक्टिव है। काफ़ी लोग हैं ग्रुप में, लेकिन हमको पता है कौन क्या स्थिति है। तो मैं चाहूँगा बाकी लोग भी जगे और MIND POWER पर विश्वास करें। मैं अब बताने जा रहा हूँ क्या करना था, आपने क्या नहीं किया। ठीक है, सबसे पहले करना क्या था आपको, मान लीजिए आपके पास समय है मात्र दो घंटे, अथवा जिन्होंने देर से देखा उनके पास मात्र एक घंटे का समय है। तो जैसे सबसे पहले सुन लीजिए ध्यान से, कोई भी होमवर्क अगर कोई दे या बुक से दे तो सबसे पहले क्या किया जाता है, बॉक्स वाला पढ़ा जाता है, बॉक्स वाला ये है ना, बॉक्स आइटम, क्योंकि इससे क्वेश्चन आता है और इसीलिए ना पुस्तक वाले ने क्या किया है, बॉक्स आइटम दिया है। ऐसा आप दर्पण में भी देख सकते हो और कई पुस्तकों में भी ऐसा देता ही है। मान लीजिए किसी के पास 10 मिनट का ही समय था तो बॉक्स आइटम ही पढ़ना चाहिए था। चलिए, अगर इससे भी ज़्यादा समय था, मतलब 10 मिनट तो थोड़े, बहुतों के पास एक घंटा भी था, तो क्या करना चाहिए था, तो उन्हें करना चाहिए था प्रश्नावली बनाना चाहिए था। जैसे ये प्रश्न आप देख रहे हैं, ब्लैक और रेड वेयर कहाँ से हैं, मध्यपाषाण काल के अवशेष कहाँ से मिले हैं, इस प्रकार की। मैंने तो बस आपको समझाने के लिए ये थोड़ा सा लिख लिया अभी। तो ये प्रश्नावली बनानी चाहिए थे। कब, जब आपके पास थोड़ा सा समय है, 10 मिनट के अलावा भी समय है, तो क्या करेंगे आप, क्या करते आप या करेंगे आगे से क्या, कि आप जो है 30 क्वेश्चन की प्रश्नावली बना लेते। 20 तो लड़ ही जाता ना, नहीं लड़ता 20, कम से कम प्रश्नावली से क्वेश्चन अगर लड़ता तो आपको तो विश्वास होता कि अगर मैं क्वेश्चन को समझ लूँ, सेट करूँ, तो काफ़ी कुछ क्वेश्चन मेरे नोट से ही आ जाएंगे। अब कहेंगे सर उतना देर में अगर हम प्रश्नावली बनाते तो मेरा समय ही चला जाता है एक घंटा। बिल्कुल नहीं, इतना धीमे आप क्यों लिखते हैं, 30 क्वेश्चन लिख सकते हैं और शॉर्टकट तो लिखना था। जैसे तथागत तथागत डैश बुद्ध, कितना समय लगेगा? प्रथम, प्रथम भारतीय इतिहास का प्रथम शासक डैश, अस्थायी सेना रखने वाला डैश, ऐसे करके आप क्या करेंगे, फटाफट आप तीस लिख सकते हैं। और आप भूलेंगे तो क्या बाद में उसको ढूंढ लेंगे कहाँ से था वो। तीस क्वेश्चन लिख सकते थे ना। अब मानिए लिखने का तरीका शॉर्टकट होना चाहिए। पता है कि प्रमोद कुमार मेरे दोस्त का नाम है तो पूरा स्पेलिंग लिखने की क्या ज़रूरत है, प्र और कु और मित्र लिखने से भी तो हो जाएगा ना। समझ रहे मेरी बात को? समय कम है उसके अकॉर्डिंग काम करना है, because you are going to be an officer not a clerk. Try to understand the matter. ठीक है, तो ये बात है। अब चलिए, अब अगर प्रश्नावली आपने इस प्रकार से बना ली होती एक दो घंटे में तो काफ़ी कुछ क्वेश्चन आपके हो जाते। अब प्रश्नावली बनाने पर भी अगर समय बचा है तो पढ़ना किससे चाहिए था? आपको पढ़ना चाहिए था नोट्स से। जी हाँ, वो नोट जो आपने रफ में किया था, ये रफ है मेरा, फेयर नहीं है। पढ़ते समय मैंने क्या कहा था कि जो आप पढ़ रहे हैं, मान लिया जाए कि आप ये पेज पढ़ रहे हैं, ठीक है, ये पेज पढ़ रहे हैं, तो इसमें कुछ खास खास बिंदु तो आपको भी समझ में आता होगा क्योंकि आप ग्रेजुएट हैं। और अगर नहीं समझ में आता है तो मैंने आपको पहले ही वीडियो में विवास पनोरमा कैसे पढ़ें इस वीडियो में मैंने बताया था। अगर आप वीडियो नहीं देखे हैं तो ऑफ कोर्स ये साबित करता है कि आप PNB mind power channel के गारंटी बैच से जुड़े हुए सभी वीडियो को फॉलो नहीं करते हैं। तो ये तो वही बात हुई ना कि आप कूद कूद कर आप भी इधर उधर जाते हैं, जाने दीजिए बाकियों कूद कर, उनसे तो उनका जो हिसाब किताब तो रिजल्ट के दिन हो ही जाएगा ना, उनको छोड़ दीजिए आप। आप जो विश्वास कर लिए तो पूर्ण विश्वास कीजिए। तो आपको क्या करना चाहिए था, पढ़ते ही समय जिस समय पढ़ रहे थे ना, आपको क्या करना चाहिए था, इस प्रकार का, इस प्रकार का नोट्स जो है आपको लिख बना लेना चाहिए था। ठीक है, यानी कल जो आपको दिया गया था, कल आपको जो दिया गया था क्या, दो घंटे का टाइम SURPRISE Test के लिए, उसमें आपको बुक नहीं पढ़ना था, आपको अपना नोट्स पढ़ना था। बुक पढ़ेंगे तो टाइम लगेगा ही लगेगा। ठीक है, मैंने क्या बताया, बुक नहीं पढ़ना था, नोट्स पढ़ना था। कई लोगों ने क्या किया, बुक पढ़ लिया, इसका मतलब है उनको पता ही नहीं करना क्या चाहिए, या फिर ये होगा कि वो नोट्स बनाए ही नहीं थे। तो ध्यान रखिए, एक साधे सब सधे, आप MIND POWER को साधिए सब सध जाएगा। ठीक है, अब कोई बोलेगा कि सर गलती तो हो गया, अब क्या करते दो घंटा में, नहीं नोट्स बनाए। चलिए ये भी बहुत अच्छी बात है। अब क्या करते, आप क्या करते, ये मार्कर उठाते है ना, और जो आपको ये काला काला नज़र आ रहा है ना, उसको आप मार्क करते। ठीक है, जैसे मुंगेर के भीम बांध, ठीक है, इसको मार्क करते और मार्क करके क्या करते, एक पेज की चीज़ों को आप मेन मेन चीज़ों को याद करते। अब आप बोलिएगा सर याद करते दो घंटा में नहीं होता। हाँ, ये बिल्कुल सही जवाब क्वेश्चन है आपका। क्वेश्चन क्या कीजिए, क्वेश्चन कीजिए फ़ोन करके। तो इसके लिए क्या करते हैं, सबसे पहले देखिए कि आपके पास पेज कितना है। अगर आपने सोच लिया है कि मेरे पास 18 पेज है और मेरे पास घंटे जो हैं, मान लीजिए तीन घंटा अगर रहता तो क्या होता, 180 मिनट और 18 पेज, तो 10-10 मिनट देते आप। अब चूंकि 180 मिनट नहीं है, 18 पेज है तो कम देते। तो सबसे पहले आपके पास उपलब्ध समय में पेज नंबर से भाग दीजिए। मान लीजिए कि इसको पढ़ने के लिए आपके पास तीन मिनट का ही समय बच रहा है, तो आप तीन मिनट लायक ही इसमें आप टिक लगाइए, ठीक है, हरे से मतलब ये मार्कर से टिक लगाइए। और इस प्रकार से जहाँ भी आपको इम्पॉर्टेंट दिख रहा है वो आप टिक लगा दीजिए। अब इसमें से कोई बोलेगा कि सर आप टिक लगा के दे दीजिए, अरे हम क्यों टिक लगा के देंगे, मुझे तो ये हल्का लगा, ये हम टिक ही नहीं लगाए हैं, मेरे से दुनिया थोड़ी चलेगी आपकी, आप किस लेवल के हो आप जानो। आप आपको ये काला काला दिख रहा है ना, ऑफ कोर्स इंपॉर्टेंट है, बट मेरे लिए इंपॉर्टेंट है बट याद हो चुका है तो मैं क्यों टिक लगाऊंगा, समझे बात को। कहने का मतलब हम टिक लगा के देंगे तो घाटा ही घाटा है ना आपको। मैंने कहा टिक लगा के पढ़िए चौबीसवें तीर्थंकर, आप टिक लगा के पढ़िए, क्योंकि आपको अगर याद ये भी नहीं है तो, तो आपको इस पर तीन मिनट दिए, अगर आपको लगता है कि पाँच मिनट दे सकते हैं तो पाँच मिनट दिए, तो अठारह पच्चीस नब्बे हो गया, मतलब डेढ़ घंटा हो गया, तो पाँच पाँच मिनट दे दीजिए। तो इस प्रकार से अगर आप नहीं नोट्स बनाए थे तो मार्कर से आप रंग करके पढ़ सकते थे। अगर मार्कर से रंगने के बाद और याद करने के बाद फिर भी समय बच जाता, काफ़ी कुछ समय तो नहीं बचता लेकिन फिर भी कोई समय बच जाता, कोई ओल्ड मतलब ज़्यादा थी, कई बार जो है मतलब जिन्होंने दे दिया है एग्ज़ाम को और काफ़ी कुछ बार पढ़ लिया है, तो उनको था कि एक बार फिर से एक राउंड फिर से सभी को सरसरी निगाह से देखते, कोई इंपॉर्टेंट तो छूटा नहीं है, ठीक है। आप समझ गए मेरी बात को। पहला मैंने बताया कि बॉक्स से पढ़ना चाहिए था, दूसरा मैंने बताया कि आपको 30 क्वेश्चन की प्रश्नावली बना लेनी चाहिए थी, तीसरा मैंने बताया कि नोट्स जो बनाया था आपने रीडिंग देते समय उसी नोट्स को आपको कल जो है पढ़ना चाहिए था और आगे भी पढ़ना चाहिए आपको, ठीक है, जो रफ का नोट्स है। उसके बाद मैंने क्या बताया, उसके बाद मैंने बताया, मैं रिपीट कर रहा हूँ जानबूझकर ताकि आपको ध्यान रहे। उसके बाद मैंने बताया कि आपको अगर नोट्स नहीं बनाया है तो मार्कर से रंग लेते और वहीं से वहीं याद कर लेते, फिर भी समय बचता तो आप एक राउंड फिर से देख लेते। तो इस प्रकार से यह आज का प्रोग्राम मैं समाप्त कर रहा हूँ। उससे भी ये प्रोग्राम उन्हें फ़ायदा करेगा जो फ़ायदा लेना चाहते हैं, मतलब सकारात्मक है। काफ़ी अच्छा है ये, आसान इसे लग रहा है क्योंकि MIND POWER ने इसे बनाया है। इसको फॉलो कीजिए, आज ही फॉलो कीजिए, आज ही सफल होइए। मैं जल्द ही सिलेबस आपको व्हाट्सएप पर देने वाला हूँ। जिन्हें जुड़ना है व्हाट्सएप से अपना कमेंट बॉक्स में व्हाट्सएप नंबर दीजिए। और ये गारंटी बैच है तो सचमुच का है। जी हाँ, मैं खुद ऐसा काम नहीं करता हूँ जहाँ गारंटी नहीं हो।
तो मैं बता दूं कि विवास पनवर से क्वेश्चन तो पूछूंगा ही पूछूंगा, लेकिन सिर्फ इससे नहीं पूछूंगा क्योंकि ये दिन में पढ़े आप लोग, यही होमवर्क था। अब आपको कुछ और पढ़ना पड़ेगा जो अभी होमवर्क मिलने वाला है अभी SURPRISE Test नंबर थ्री के लिए, वो भूगोल से होगा। और मैं बता दूं सिलेबस आपको इसी वीडियो में, शुरू के दस पेज, जी हाँ, लूसेंट भूगोल के शुरू के दस पेज तैयार रखिए SURPRISE Test नंबर आज के टेस्ट थ्री के लिए। दस पेज लूसेंट भूगोल के शुरू से, समझ में आया? या पढ़ चुके हैं, होमवर्क में दिया चुका है, इसलिए आपके पास एक घंटा, जितना घंटा समय है, वीडियो लोड होने के बाद तो मुझे लगता है एक घंटा बचेगा, तो एक घंटा में आप ये कर लीजिए। कैसे करेंगे, मैं इसी के लिए तो ये वीडियो बनाया हूँ, इसी के लिए तो आपने देखा है, वैसे ही करना है ताकि इस वीडियो का आप प्रैक्टिकल आज ही कर ले, सफलता आज ही मिल जाए। और एक बार ध्यान रखिएगा, आपको क्या करना है, प्लेन प्लेन पेज पर, प्लेन पेज पर लिखिएगा। जैसे ये पेज है ना, इसको ये, ये तो दिख ही रहा होगा आपको, एक मिनट रुकिए मैं आपको साफ पेज दिखा दूँ। हाँ, ये जो पेज है ना इस प्रकार का, इस, इस तरह के प्लेन पेज पर लिख के भेजिएगा। लाइन वाला पर भी लिखिएगा अगर हो तो, लेकिन क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। आपको ऑफिसर बनना है, समझे, ऑफिसर बनना है तो आप जो है ना घटिया क्वालिटी वाला पेज मत यूज कीजिए, ठीक है। लाइन वाला ही सही, लेकिन सुंदर और अच्छी क्वालिटी वाला पेज। हाँ जी हाँ, रफ के लिए भी, रफ का इमेज भी आप जो लिख रहे हैं वो याद करने के लिख रहे हैं ना, तो पिक्चर मेमोरी के अनुसार वो भी पेज अच्छी होनी चाहिए। पैसा लग रहा है तो लगने दीजिए, ऑफिसर को पैसे की कमी नहीं होती है, ये ध्यान रखिएगा। ओके, गुड नाइट। देखिए वीडियो को, नहीं समझ में फिर से देखिए, लेकिन आज ही फॉलो कीजिए। मैं होमवर्क को व्हाट्सएप पर भी भेज रहा हूँ। Thank you.